हेलो दोस्तों आप सबको पता है कि सीजल 2022 का मेंस का सारी सिफ्ट का एक्जाम हो चुका है बहुत सारे लोग पूछ रहें कि कट आउफ कितनी जाने की उमीद है देखे इस बार वेकेंसी सबसे ज़दा थी तो थोड़ा उमीद लगा पाना मुश्किल हो रहा है और एक तो एंसर की नहीं है एक बार एंसर किया जाए और उसमें हम यह थोड़ा अंदाजा लगा लें कि कितना लोगों ने स्कोर किया है क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों पूछा तो ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यदा डिफिकल्ट पिपर आया है जीएस का हो सकता है और कुछ और भी चीज़े फैक्टर्स है जैसे कंप्यूटर का किसी का मदब का टॉफ जितनी कौलिफाइंग है उतना ही नहीं हो पा रहा है तो वह बाहर हो जाएगा इस टाइप की बहुत सारे एक्षे फैक्टर हैं जिनकी वज़ाए से कटॉफ उतना आसानी से डिक्लेयर कर पाना मुस्किल है फिर भी मैं आप सपों को एक चीज़ बताना चाहता हूं अगर किसी के मार्स अगर 270 से कम आ रहे हो अभी आपने पिपर दिया होगा और आप अंदाजा लगाई लिये होंगे कि आपका स्कोर कितना आने वाला है अगर 270 के नीचे आ उपर आ रहे हैं तो आप तैयारी बंद कर सकते हो क्योंकि आपका इसमें अच्छा स्कोर भी है और आपको अच्छी पोश्ट मिल जाएगी लोकेशन का भले ही उसमें भी हो सकता है क्योंकि 310 मार्स ऐसे नहीं है कि जहां पर आपको मतलब यह हो जाएगा कि हो गया और अच अच्छी वेकैंसी और अच्छी लोकेशन के लिए मुझे लगता है कि 310 मार्स भी काफी नहीं होंगे कमी पढ़ जाएंगे तो इसलिए जिसके भी 270 से नीचे आ रहे हैं वो तैयारी स्टार्ट कर दो यहीं बाते हैं और अभी एक बार आजाए एंसर किया जाए तो मैं एक